हेलो एवरीवन, तो आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा tasty and yummy soya seekh kebab, वो भी घर पे बहुत ही आसानी से। तो सबसे पहले इसको बनाने के लिए यहाँ मैंने दस रुपये वाले न्यूट्रेला का सोया चंक्स का एक पैकेट यूज़ किया। आप चाहे तो इससे ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हैं। इसे गर्म पानी में भिगो के दस से पंद्रह मिनट के लिए रखना है, जब तक ये अच्छे से सोख ना हो जाए। और तब तक के लिए हम थोड़े से प्याज, यहाँ मैंने दो प्याज का यूज़ किया है, थोड़े से लहसुन और बहुत ही थोड़ा सा अदरक, दो से तीन हरे मिर्च और थोड़ा सा धनिया के पत्ते को डाल के अच्छे से ग्राइंड कर लेना है, लेकिन बहुत ज़्यादा फाइन प्यूरी नहीं बनाना है। आप इसे मिक्सर ग्राइंडर में भी कर सकते हैं। आप मिक्सर ग्राइंडर को पल्स मोड पे ग्राइंड करें, उससे भी सेम इसी तरीके का टेक्सचर आ जाएगा। और अब इसे एक बोल में निकाल करके साइड रख लें। और जब तक हमने प्याज एंड दूसरी चीज़ों को ग्राइंड किया तब तक हमारे सोया चंक्स भी अच्छे से फूल चुके हैं। अब इसका पानी हमें अच्छे से स्क्वीज़ कर लेना, बहुत ही अच्छे से स्क्वीज़ करना है। तो पहले आप सोया चंक्स को दो तीन बार ठंडे पानी से अच्छे से धो लें एंड then इसे स्क्वीज़ करके फिर से एक फूड प्रोसेसर या मिक्सर ग्राइंडर में डालें और फिर से पल्स मोड पे हल्का सा दरदरा ग्राइंड करना है, बहुत ज़्यादा प्योरे नहीं बनाना है इसको। आप इसका यहाँ टेक्सचर देख सकते हैं, सेम उसी तरीके से आपको ग्राइंड करना है। और ज़रूरी नहीं है कि आप इसी तरीके के फूड प्रोसेसर में ग्राइंड करें, मिक्सर ग्राइंडर में भी ये बहुत ही अच्छे से हो जाता है। फिर इस ग्राइंडेड सोया चंक्स के मिक्सचर को भी प्याज वाले मिक्सचर में मिला देना है। इसमें डालेंगे नमक अपने टेस्ट के हिसाब से, हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून और वन टेबल स्पून के करीब लाल मिर्च पाउडर या अपने टेस्ट के हिसाब से डालें। बहुत ही थोड़ा सा garam masala powder, one teaspoon ज़ीरा पाउडर और one teaspoon chaat masala powder and half teaspoon amchur powder and one teaspoon धनिया पाउडर। उसके बाद इसमें डालेंगे थोड़ा सा काला नमक हाफ टी स्पून के करीब और दो टेबल स्पून के करीब दही। फिर इसमें डालेंगे तीन से चार टेबल स्पून के करीब बेसन अच्छे से बाइंड करने के लिए। अगर बाद में भी थोड़ा ज़रूरत पड़े तो आप इसमें बेसन मिला सकते हैं। फिर बहुत ही थोड़ा सा डालेंगे चिकन मसाला या मटन मसाला, फिर थोड़ी सी कसूरी मेथी वन टीस्पून के करीब। उसके बाद फिर इसमें डालेंगे थोड़ा सा सरसों का तेल वन टेबल स्पून के करीब। और अब इन सबको अच्छे से मिक्स करना है। और मिक्स करने के बाद अगर आपको मिक्सचर थोड़ा सा गीला गीला सा लगे तो आप इसमें थोड़ा सा और बेसन यूज़ कर सकते हैं। यहाँ Seekh Kabab का जो मिक्सचर है वो थोड़ा सा फर्म होना चाहिए, जिससे कि जब आप इसे एक सीख पे, वुडन सीख पे लगाएं तो उससे गिरना नहीं चाहिए। तो आप इसे चेक कर सकते हैं, अगर ये गिर रहा हो तो आप थोड़ा सा बेसन इसमें और ऐड कर सकते हैं। और यहाँ मैंने एक आइसक्रीम स्टिक का यूज़ किया है सीख के लिए। और आप अगर आपके पास आइसक्रीम स्टिक नहीं है तो आप किसी पेंसिल का भी यूज़ कर सकते हैं, बट मेक श्योर कि पेंसिल को अच्छे से पहले क्लीन कर लें, धो के क्लीन करके उसके बाद आप यूज़ करें। तो इसी तरीके से हमें अपने Soya Seekh Kababs को बना लेना है और इस सीख से इसे निकाल के हमें सरसों के तेल में हाई फ्लेम पर चारों बगल से अच्छे से फ्राई कर लेना है जब तक ये गोल्डन ना हो जाए। और बस इसे हमें अच्छे से कुक करना है। तो है ना ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा इजी और आप इसे बहुत ही ईजिली घर पे बना सकते हैं। So this is a best way to use soya chunks in a different way और टेस्ट काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग होता है। तो अगर आपने कभी इसे ट्राई नहीं किया है तो ज़रूर ट्राई करके देखें एंड मुझे भी ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। एंड हम इस Soya Seekh Kabab को सर्व कर सकते हैं थोड़ी सी हरी चटनी के साथ एंड थोड़े से लच्छे प्याज के साथ। काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगती है तो ज़रूर ट्राई करना। और अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो और इस वीडियो को देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना and like and share this video. So thank you so much for watching and see you in the next video.